नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel INANIYA EDUCATION में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे लैब असिस्टेंट Vacancy 2018 की कट ऑफ के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि लैब असिस्टेंट Vacancy का आज पेपर था और पेपर का जो लेवल था वो बहुत अच्छा लेवल था, पिछले के मुकाबले थोड़ा इजी कह सकते हैं, लेकिन ज़्यादा इजी नहीं था। और पेपर मैंने पढ़ा और उसमें काफ़ी क्वेश्चन थे। जो राजस्थान जीके का लेवल वैसे पिछले साल जो आया था, जो 2016 में जो भर्ती हुई थी उसके लेवल के हिसाब से ही था। और जो अन्य सब्जेक्ट का पेपर था उसमें थोड़ा कह सकते हैं कि थोड़ा लेवल कम था पिछले के मुकाबले। और इसको देखते हुए हमने कट ऑफ तैयार किए और कट ऑफ को बनाते समय पेपर को बहुत बारीक से एनालिसिस किया और साथ ही काफ़ी अभ्यर्थियों की राय ली है और काफ़ी अभ्यर्थियों के नंबर भी हमने एकत्रित किए हैं। उसके बाद हमने कट ऑफ बनाई है। जहाँ तक संभव है कट ऑफ एकदम सही और सटीक जाएगी, जो कि ऑफिशियल कट ऑफ आएगी उसके लगभग रहने की पूरी पूरी संभावना है। यह केवल मात्र एक अनुमानित कट ऑफ है, इसे आप ऑफिशियल कट ऑफ नहीं माने। तो इस कट ऑफ को स्टार्ट करते हैं और साथ ही जो पिछले साल की जो कट ऑफ है उसको भी कंपेयर करके हमने इस कट ऑफ को तैयार किया है। आगे बढ़ने के साथ ही आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज़ मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और कट ऑफ देखते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जो लैब असिस्टेंट Vacancy है इसमें मिनिमम पासिंग मार्क है वो 40% है, अर्थात 40% नंबर आने आपके ज़रूरी है। अब हम लास्ट ईयर की कट ऑफ के साथ ही जो इस साल की कट ऑफ है उसको देखेंगे। लास्ट ईयर की जो कट ऑफ है एस टी मेल की वो है 83 और फीमेल की है यहाँ पर 75। और इसी पर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर जो इस साल की कट ऑफ है, कट ऑफ 2018 लैब असिस्टेंट की अनुमानित कट ऑफ इस साल एस टी की जो कट ऑफ है वो 95 और फीमेल की 85, ये कट ऑफ रहने का अनुमान है इस साल एस टी का। ये आपके सामने जो नंबर प्रदर्शित हो रहे हैं आउट ऑफ 300 में से नंबर है ये। अगर आपके आउट ऑफ 300 में से 95 नंबर आ रहे हैं और एस टी कैटेगरी मेल से है तो आपका सिलेक्शन होने का पूरा पूरा चांस है, पूरा चांस ही नहीं 100% पूरा चांस है। अब हम नेक्स्ट कैटेगरी की बात करते हैं तो यहाँ पर एससी कैटेगरी में मेल की 95 जो कि लास्ट ईयर रही थी और फीमेल की 75 लास्ट ईयर रही थी। इस साल इनकी कट ऑफ जो कि लैब असिस्टेंट 2018 की अनुमानित कट ऑफ है वो एसटी की मेल की 105 और फीमेल की 90। पिछले के मुकाबले थोड़ी ज़्यादा रहने की कट ऑफ की उम्मीद है, क्योंकि पेपर थोड़ा इजी था और अभ्यर्थियों की संख्या भी ज़्यादा है और अभ्यर्थियों की इस बार तैयारी भी ज़्यादा है, जिसे देखते हुए और अभ्यर्थियों को पहले से पता था कि किस प्रकार का पेपर आने वाला है और पिछली प्रकार इस प्रकार का कोई पता नहीं था कि पेपर किस लेवल का आएगा। इसको देखते हुए थोड़ी कट ऑफ हाई जाएगी। इसी संबंध में हम देख सकते हैं कि लास्ट ईयर की जो कट ऑफ है ओबीसी की वो मेल 113 और फीमेल 105 थी। ये आउट ऑफ 300 में से मार्क है, क्योंकि डेढ़ सौ नंबर का डेढ़ सौ क्वेश्चन का पेपर था और सभी क्वेश्चन दो दो नंबर के थे और इस प्रकार 300 नंबर का पेपर था पूरा ही।
अब यहाँ आप देख लेते हैं कि इस बार कितनी रह सकती है कट ऑफ। ओबीसी मेल की 144 और फीमेल की 135 रहने के पूरे पूरे चांस है। अगर आप इसके ज़्यादा नंबर हैं तो आपका सिलेक्शन होने की पूरी पूरी संभावना है। नेक्स्ट कैटेगरी देखते हैं हम जनरल की। लास्ट ईयर में जनरल की क्या कट ऑफ रही, 121 रही है मेल की और फीमेल की 110 रही है। तो इस बार देखते हैं कि कट ऑफ क्या रह सकती है। इस बार जो कट ऑफ है वो 2018 की जनरल की मेल की 150 और फीमेल की 140, यहाँ पर कट ऑफ रहने की पूरी पूरी संभावना है। तो ये थी आज की जो हमने काफ़ी मेहनत करके कट ऑफ तैयार की है। ऑफिशियल कट ऑफ तो नहीं है, लेकिन इसके संभावना यही रहेगी कि ऑफिशियल कट ऑफ इसके आसपास ही रहेगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है, उस पर क्लिक करें। साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, जिससे कि उनको भी इस कट ऑफ के बारे में पता चल सके। धन्यवाद दोस्तों।